Hello friends, I am dr kamla upadhyay. आज का lecture reproduction in paramecium पे है और इसमें हम आज सिर्फ एक ही तरह का Reproduction paramecium में देखेंगे, जो है Transverse Binary Fission। तो चलिए शुरू करते हैं।
सो फ्रेंड्स, हम अगर paramecium में Reproduction की बात करते हैं तो paramecium कई तरह से रिप्रोड्यूस करता है, लेकिन उसका चाहे Reproduction किसी भी मेथड से हो तो वो हमेशा एसेक्सुअल Reproduction के थ्रू उसमें Reproduction होता है, यानी कि अपनी ही तरह के वो पैरामीशिया प्रोड्यूस करता है। और एसेक्सुअल Reproduction के दौरान वो हमेशा, चाहे वो किसी भी तरह का उसमें Reproduction हो रहा है, तो उसमें लास्टली जब वो एक से दो में कन्वर्ट होगा तो हमेशा Binary Fission होगा। तो ये बात आपको याद रखनी है, इसीलिए इस टॉपिक में Transverse Binary Fission बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है और ये अक्सर एग्जाम्स में भी आता है। तो जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया कि एसेक्सुअल Binary Fission, एसेक्सुअल यानी कि जहाँ पे कि दोनों ही सेक्सेस की जरूरत ना हो, यानी कि मेल और फीमेल ना भी अवेलेबल हो तो एक अकेला इंडिविजुअल भी अपनी ही तरह के पैरामीशिया प्रोड्यूस कर सकता है। तो इस तरह का जो Reproduction होगा उसे हम कहेंगे एसेक्सुअल Reproduction, मतलब कि जहाँ पे गैमेट्स नहीं बन रहे हैं, ठीक है, या दोनों ही पेरेंट वहाँ पे नहीं है, उसके बावजूद भी अगर एक सिंगल पेरेंट ही अपनी ही तरह के प्रोजेनी अगर प्रोड्यूस करता है तो उस तरह के Reproduction को हम कहेंगे एसेक्सुअल Reproduction. अब इसमें भी paramecium के केस में जो मैंने कहा कि वो चाहे किसी भी मेथड से इसमें Reproduction होगा तो उसमें ये हमेशा लास्ट में जब दो में डिवाइड होगा तो उसमें हमेशा Binary Fission होगा। अब ये Binary Fission जो है या तो इसमें लॉन्गिट्यूडनल होगा, या तो ऊपर से नीचे की ओर ये दो भागों में बटेगा, या फिर बीच में इसमें ग्रूव बन जाएगा, जैसा कि यहाँ पे आप लोगों को फिगर में दिखाया गया है। अगर इस तरह का ग्रूव बनने के बाद ये डिवाइड होता है तो उसे हम कहेंगे Transverse Binary Fission। तो अक्सर जो पैरामीशिया है वो हमेशा Transverse Binary Fission के थ्रू ही ये डिवाइड होता है, और लॉन्गिट्यूडिनल जो Binary Fission है इस तरह का या फिशन है या Reproduction है इस तरह का आपको Conjugation के जो इसका Reproduction की मेथड है उसमें आपको दिखाई देता है, ठीक है। अदरवाइज ये हमेशा Transverse Binary Fission के थ्रू ये डिवाइड होता है। तो चलिए अब अगले सेगमेंट में हम इसको जरा डिटेल में समझ लें। So friend, Transverse Binary Fission paramecium में अक्सर दिन में दो से तीन बार ये हो सकती है, एक दिन की बात कर रही हूँ मैं, ठीक है। तो पर डे ये दो से तीन बार हो सकती है और इसको कंप्लीट होने में थर्टी मिनट का टाइम लगता है और दो पैरामीशिया को एक दूसरे से अलग होने में लगभग एक घंटे का या उससे ज़्यादा इसका टाइम लग सकता है। और आपको एक बात याद रखनी है कि ये हमेशा जब भी फेवरेबल कंडीशंस होंगी paramecium के लिए, यानी कि वहाँ पे प्रॉपर फूड इसको अवेलेबल होगा या
जो टेम्परेचर, वाटर टेम्परेचर, वो सब इसके फेवर में होगा। तो कहने का मतलब है जब इसके फेवर में सारी ही चीज़ें होंगी उस टाइम पे ये डिवाइड होगा Transverse Binary Fission के थ्रू या फिर लॉन्गिट्यूडिनल Binary Fission के थ्रू। और जब ये फिशन स्टार्ट होगा उसके पहला पैरामीशिया हमेशा खाना छोड़ देगा और जो इसका ओरल ग्रूव है और जो इसके बक्कल स्ट्रक्चर्स हैं वो धीरे धीरे गायब होने शुरू हो जाएंगे। कहने का मतलब है कि इसके जो माइक्रो न्यूक्लियस के अलावा जो इसकी जो सेल के अंदर जितनी भी बाकी की चीज़ें हैं वो धीरे धीरे डिसअपेयर होनी शुरू हो जाएंगी, यानी कि सेल ऑर्गेनेल्स डिसअपेयर होने शुरू हो जाएंगे। अब यहाँ पे आपको एक बात बहुत ध्यान में रखनी है, क्योंकि paramecium में फ्रेंड्स हमेशा जो भी इसमें जिस भी तरह का इसमें Reproduction होता है या जितनी भी तरह के जो Reproduction की मेथड्स हैं, जैसे Transverse Binary Fission है, साइटोगैमी है, या इसमें जो Conjugation होता है, या ऑटोगैमी है, या फिर Endomixis है, तो इन सब की जो डिफरेंट डिफरेंट वेराइटीज जो डिस्क्राइब की गई हैं वो इसका जो न्यूक्लियस है उसके ऑर्गेनाइजेशन, न्यूक्लियर ऑर्गेनाइजेशन पे बेस्ड है वो, ठीक है। यानी कि जो इसका न्यूक्लियस है उसमें क्या-क्या चेंजेस आ रहे हैं, या आप कह सकते हैं इसका जो माइक्रो न्यूक्लियस है उसमें क्या और किस तरह के चेंजेस आ रहे हैं, उसके बेस पे इसके डिफरेंट डिफरेंट जो इसके वेज हैं Reproduction के वो बनाए गए हैं। तो जब हम Transverse Binary Fission की बात करते हैं तो इसको हम दो अलग-अलग सब टॉपिक में इसको डिवाइड कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पे लेंगे the micro nucleus start dividing like mitosis. अब इसमें आपको बहुत ध्यान देने वाली बात है कि जो माइक्रो न्यूक्लियस है वो इसमें माइटोसिस की तरह डिवाइड हो रहा है। देखिए माइटोसिस की अगर आप लोगों को प्रोसेस अगर आप लोगों को पता है तो आपको ये इजीली ये आपको समझ में आएगा, ठीक है। तो सबसे पहले उसमें क्या होता है कि जो इसका न्यूक्लियर मेम्ब्रेन है ये बोल रहा है कि वो बहुत ही टाइटली वो आपस में जुड़ा हुआ रहता है, ठीक है, रिमेनिंग इंटैक्ट जुड़ा हुआ रहेगा, यानी कि उसमें अभी कोई भी ब्रेक्स नहीं है। उसके बाद जो इसका माइक्रो न्यूक्लियस है वो धीरे धीरे अपना साइज बढ़ाना शुरू करता है और इसमें लगभग इसको एक घंटा या उससे भी ज़्यादा घंटे का टाइम लग सकता है। और साथ ही जितने भी इसमें क्रोमोसोम्स हैं, अब क्रोमोसोम्स का जो नंबर है वो स्पीसीज स्पेसिफिक होगा, ठीक है। तो जैसे हमारे ह्यूमंस के केस में हमारे अंदर कितने 46 नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स हैं, तो इसी तरह से जो पैरामीशिया है इसमें जितने भी नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स हैं वो यहाँ पे दिखने शुरू हो जाते हैं।
अब देखिए इसमें जो प्रोफेज स्टेज की तरह का जो इसमें इवेंट होता है उसमें क्या हो रहा है। देखिए क्या लिखा है, each chromosome splits longitudinally to form two chromatids, यानी कि हर एक जो क्रोमोसोम है वो लंबाई में बट जाएगा, यानी कि कट जाता है, जिससे कि दो क्रोमैटिड्स उसमें बन जाए, ठीक है। इसीलिए लिखा है ईच क्रोमोसोम स्प्लिट्स, स्प्लिट हो जाएंगे लॉन्गिट्यूडनली, ऊपर से नीचे की ओर।
तो ये इसका प्रोफेज की स्टेज में होगा। देन मेटाफेज में, मेटाफेज यानी कि जब सारे जो क्रोमोसोम्स हैं वो इक्वेटर में अरेंज हो जाते हैं, इस तरह का होता है, और उनमें स्पिंडल फाइबर्स जुड़ जाते हैं, ठीक है। तो वैसा ही यहाँ पे क्या हो रहा है, paired chromatids now get arranged on the nuclear spindle, यानी कि जो न्यूक्लियर स्पिंडल है उसके साथ में वो जुड़ जाते हैं, बीच में इक्वेटर में आ जाएंगे सारे, ठीक है। तो ये मेटाफेज की स्टेज में होगा। उसके बाद एनाफेज में क्या है, देखो एनाफेज जहाँ पे कि इनका सेपरेशन स्टार्ट हो जाएगा, यानी कि दोनों ही जो बीच में जो इक्वेटर में दोनों ही स्प्लिट हुए क्रोमैटिड्स अपने अपने जो स्पिंडल हैं उससे जाके जुड़ गए हैं, वो अपने अपने पोल की ओर एनाफेज की स्टेज में वो बटने शुरू हो जाते हैं। तो वही यहाँ पे लिखा है, separation apart of chromatids and elongation of micronucleus seems like anaphase stage, ठीक है। तो क्योंकि ये paramecium के केस में हो रहा है, अगर ये हायर एनिमल्स के केस में होता तो उस टाइम पे वो सीधे क्या होता है एनाफेज में दोनों ही जो क्रोमोसोम्स हैं जो अपने अपने स्पिंडल के साथ जुड़ चुके हैं वो अपनी अपनी साइड की ओर वो मूव करते। लेकिन यहाँ पे कह रहे हैं कि जो माइक्रोन्यूक्लियस है वो कुछ ज्यादा लंबा हो जाता है, खिंच जाएगा ऊपर दोनों दोनों ही पोल की ओर, ठीक है। तो उस स्टेज को इसमें मान रहे हैं एनाफेज की स्टेज। जैसा कि अभी आप नेक्स्ट इसमें आप फिगर में देखेंगे तो आपको ये और ज्यादा क्लियर हो जाएगा। उसके बाद लास्टली टीलोफेज स्टेज, इसमें क्या हो रहा है देखिए, this is the last stage in which micronucleus becomes very much elongated. इसमें क्या होगा, जो माइक्रोन्यूक्लियस हमेशा, जैसे मैंने आपको बताया कि जो भी चेंजेस आएंगे वो इसके माइक्रोन्यूक्लियस में आएंगे, ठीक है। तो वो इतना ज्यादा इलोंगेट हो जाता है, यानी कि इतना ज्यादा खिंच जाता है कि वो दो भागों में लगातार वो बट जाएगा। लगातार से मतलब है कि वो दो भागों में बट जाएगा और इस तरह से उसका आधा पार्ट एक पोल की ओर चला जाएगा और आधा पार्ट दूसरे पोल की तरफ। तो इस तरह से उसमें जो माइक्रोन्यूक्लियस है वो दो डॉटर माइक्रोन्यूक्लियाई में वो कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। तो अब लास्टली क्या लिखा है, the daughter micronuclei then separate. अब जब वो खींच के अलग हो गया है तो वो दोनों सेपरेशन हो जाएगा, तो ऑब्वियस है वो अब इसे हम कहेंगे डॉटर माइक्रोन्यूक्लियाई। तो कहने का मतलब है इसमें प्रोफेज लाइक स्टेज तो हो रही है, ठीक है, लेकिन इसमें जो माइक्रोन्यूक्लियस है आप देखेंगे उसमें इलोंगेशन हो रहा है, यानी कि वो काफी लंबा, इतना लंबा खींच जा रहा है दोनों पोल की ओर, क्योंकि जैसा कि इसमें ट्रांसवर्स हो रहा है, यानी कि बीच में ग्रुप बनने के बाद इसके जो जो भी इसका जो न्यूक्लियर मटेरियल है या जो भी इसके अंदर के जो ऑर्गेनेल हैं, आप कह सकते हैं कि वो एक से दो भागों में बट जा रहे हैं, ठीक है। लेकिन ये प्रोसेस स्टार्ट होने के पहले जैसा मैंने आप लोगों को बताया कि जो उसके बाकी के सेल ऑर्गेनेल वो गायब हो जाएंगे और जो इसका माइक्रोन्यूक्लियस है उसी में सारी चेंजेस आएंगे, और जब ये बढ़ जाएगा तो धीरे धीरे फिर बाकी की जो उसके सेल ऑर्गेनेल्स हैं वो धीरे धीरे अपेयर होने शुरू हो जाते हैं, यानी कि दिखाई देने शुरू हो जाते हैं।
अब देखिए जो मैक्रो न्यूक्लियस है उसमें क्या चेंजेस आएंगे। तो मैक्रो न्यूक्लियस में भी डिवीजन होगा, लेकिन उसमें किसी भी तरह का बिना सेल डिवीजन हुए वो एक से दो में कन्वर्ट हो जाएगा। तो इस तरह के डिवीजन को हम कहेंगे एमाइटोटिक डिवीजन। तो इसमें भी ये ज़्यादा लंबा हो जाएगा और आप समझ लीजिए कि जैसे आप किसी चीज़ को ज़्यादा खींच देते हैं, उसकी कैपेसिटी के से ज़्यादा अगर आप खींच देते हैं तो वो बीच में से टूट जाता है। तो उसी तरह से मैक्रो न्यूक्लियस भी डिवाइड हो जाएगा दो भागों में। तो ये पूरी प्रोसेस पहले होगी जिसमें कि माइक्रो न्यूक्लियस में चेंजेस आएंगे और वो बिल्कुल ही डिवाइड होगा माइटोटिक डिवीजन की तरह, और लास्टली मैक्रो न्यूक्लियस डिवाइड होगा। ठीक है, तो चलो अब इसको हम जो फिगर है उसके माध्यम से भी समझ लेते हैं। तो यहाँ पे जैसे आपको फिगर दिखाया गया है, इसमें आप देखो फिगर ए में लिखा है प्रोफेज। तो मैंने आपको प्रोफेज के स्टेज में क्या बताया था कि जो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन है वो बिल्कुल दिखाई देनी शुरू हो जाएगी। ठीक है, और जो उसके अंदर जो क्रोमोसोम्स हैं वो स्पीशीज स्पेसिफिक होंगे, यानी कि जिस पर्टिकुलर स्पीशीज में जितने क्रोमोसोम होंगे वो यहाँ पे दिखाई देने शुरू हो जाएंगे। इसके बाद हमने देखा था मेटाफेज की स्टेज। मेटाफेज की स्टेज में हमने देखा था जो क्रोमोसोम्स हैं वो स्प्लिट हो जाएंगे, यानी कि एक से दो में वो डिवाइड हो जाएंगे और वो बिल्कुल इक्वेटर पे आ जाएंगे, जैसा कि यहाँ पे दिखाया गया है। फिर आप देखिए फिगर सी जिसमें लिखा है एनाफेज। एनाफेज में मैंने आपको कहा था कि जो क्रोमोसोम है वो अपने अपने पोल की ओर जाने शुरू हो जाएंगे और बीच में इसमें धीरे धीरे इलोंगेशन भी होगा, यानी कि जो माइक्रोन्यूक्लियस है वो धीरे धीरे लंबा होना शुरू हो जाएगा और बीच में इसमें एक ग्रूव बनना शुरू हो जाएगा, जिस लंबा होने की वजह से ग्रूव बनना शुरू हो जाएगा। और फाइनली जो टीलोफेज की स्टेज है उसमें जो क्रोमोसोम्स है वो अपने अपने पोल की ओर पहुंच जाएंगे, यानी कि एक ऊपर की ओर पहुंच जाएगा और एक नीचे साइड पहुंच जाएगा, दोनों का डायरेक्शन अलग अलग रहेगा। और बीच में जो ग्रूव है वो फाइनली इतना ज्यादा ग्रूव अंदर की ओर धंस जाएगा जिससे कि वो दो डॉटर माइक्रोन्यूक्लियाई में वो कन्वर्ट हो जाएंगे। ठीक है, तो वही प्रोसेस आप लोगों को यहाँ पे दिखाई गई है। ओके, तो जो इसका मेन डिवीजन है वो हो चुका है। कौन सा? माइक्रोन्यूक्लियस डिवाइड हो गया प्लस मैक्रोन्यूक्लियस भी डिवाइड होके टू पार्ट्स में बढ़ गया। अब बाकी के जो इसके बॉडी के पार्ट्स हैं अब वो धीरे धीरे रीअपेयर होने शुरू हो जाते हैं, यानी कि वो दिखाई देने शुरू होंगे। और जब ये न्यूक्लियस पूरी तरह डिवाइड हो जाएगा तो वो धीरे धीरे अपेयर होकर के दोनों ही साइड, यानी कि जहां एक और जो माइक्रोन्यूक्लियस गया है ऊपर की ओर और एक जो नीचे की ओर गया है माइक्रोन्यूक्लियस उस ओर, तो दोनों ही ओर जो paramecium है उसके जो डिफरेंट जो बाकी के बॉडी पार्ट्स हैं वो बनने शुरू हो जाते हैं। तो उसमें भी अलग अलग उसमें स्टेप्स हैं। जैसे पहले क्या होगा कि दो ओरल ग्रूव बनने शुरू हो जाएंगे, यानी कि एक ऊपर एंटीरियर साइड को और एक नीचे पोस्टीरियर साइड को। ठीक है, और साथ ही इसी तरह से इसमें कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल बनेगा, एक ऊपर की ओर और एक नीचे की साइड को। इसी तरह से जो बकल जो स्ट्रक्चर है उसके जितने पार्ट्स हैं वो बनने शुरू हो जाएंगे दोनों ओर, ऊपर और नीचे। अब देखो फाइनली क्या होगा, साइटोकाइनेसिस। अब साइटोकाइनेसिस की प्रोसेस में क्या हो रहा है, इसमें जो पैरामीशिया है उसमें बीच में क्या होगा, ग्रूव बन जाएगा, जिससे कि जो उसका साइटोप्लाज्म है वो आधा ऊपर की ओर रहेगा और आधा नीचे की ओर रहेगा। तो इस तरह से वो ग्रूव बनते बनते इतना ज्यादा अंदर की ओर धंस जाएगा कि जो paramecium है वो एक से दो भागों में बढ़ जाएगा। ठीक है, तो इस तरह से जो एंटीरियर साइड का जो पैरामीशिया बनेगा या डॉटर पैरामीशिया अब हम इसे कहेंगे, उसे कहेंगे प्रोटर पैरामीशिया या प्रोटर कहेंगे उसको। और इसी तरह से जो इसके पोस्टीरियर एंड की ओर जो पैरामीशिया बनेगा या डॉटर पैरामीशिया बनेगा उसे कहेंगे ऑपिस्थे। ठीक है, तो फाइनली इस तरह से पहले माइक्रोन्यूक्लियस इसमें डिवाइड हुआ, उसके बाद मैक्रोन्यूक्लियस डिवाइड हुआ, उसके बाद जो इसके बॉडी के जो डिफरेंट पार्ट्स थे वो इसमें दिखाई देने शुरू हुए, उनके भी दो दो पार्ट बने, एक ऊपर की ओर और एक नीचे की ओर। और इस तरह से लास्टली जो है इसमें साइटोप्लाज्म डिवाइड होगा और फाइनली दो पैरामीशिया या डॉटर पैरामीशिया बनके तैयार हो जाएंगे। अब देखो स्टूडेंट, इसमें जो इस तरह का जो डिवीजन है यानी कि जो Transverse Binary Fission है उसका महत्व क्या है। इसमें क्या होगा, जो डॉटर पैरामीशिया बनेंगे वो बिल्कुल जो पेरेंट पैरामीशिया है उसके क्लोन कॉपी होगा। ठीक है, यानी कि उनका जो जेनेटिक मेकअप होगा, जितने नंबर ऑफ जो उनके पेरेंट्स में जितने नंबर ऑफ क्रोमोसोम होंगे, सिमिलर नंबर ऑफ क्रोमोसोम जो डॉटर पैरामीशिया होगा उसमें होगा। ठीक है, तो इसीलिए हम उसको क्लोन कॉपी भी कह सकते हैं। तो ये इसका जेनेटिक सिग्निफिकेंस है या इसका महत्व है।
चलिए अब Binary Fission को इस फिगर के माध्यम से भी समझ लेते हैं। तो स्टूडेंट सबसे पहले आप इसके सभी नंबर्स जो यहाँ पे लिखे गए हैं 1 2 3 4 5, इन फिगर्स को आप अच्छे से देखिए। और चलिए नंबर 1 पे आ जाइए। 1 पे आप देख रहे हैं कि पैरामीशिया डिवाइड होने के पहले इसमें सारे ही इसके जो बॉडी के ऑर्गेनेल्स हैं वो यहाँ पे सारे दिखाई दे रहे हैं। और इसके बाद ये जब ये स्टेज 2 में जाता है तो आप देखिए यहाँ पे जो, जैसा कि मैंने कहा कि पहले इसमें जो माइक्रोन्यूक्लियस है वो डिवाइड होना शुरू होगा, किसकी तरह बताया था, माइटोटिक डिवीजन की तरह। ठीक है, तो उसकी तरह ये डिवाइड होना शुरू होगा। एट द सेम टाइम आप देखोगे कि जो मैक्रोन्यूक्लियस है वो भी डिवाइड हो रहा है, लेकिन उसमें किसी भी तरह का सेल डिवीजन नहीं हो रहा है, वो सिर्फ लंबाई में खींचते हुए जाएगा और उसमें बीच में ग्रुप बनने की वजह से उसमें डिवीजन होता है। तो इस तरह के डिवीजन को हम कहते हैं एमाइटोटिक डिवीजन। ठीक है, तो अब देखो जो इसमें माइक्रोन्यूक्लियस है उसमें सभी जो माइटोसिस की जो सभी प्रोसेसेस हैं वो यहाँ पे स्टेज 2 पे शुरू होती हैं। और जो स्टेज 3 की स्टेज है यहाँ पे आप देखो टीलोफेज वाली स्टेज है, जहाँ पे कि जो क्रोमोसोम्स हैं वो अपनी अपनी साइड पहुंच जाते हैं, यानी कि एक अपने स्पिंडल की ओर और एक अपने स्पिंडल की ओर।
पोस्टीरियर साइड और एंटीरियर साइड दोनों चले जाते हैं। और इस दौरान जो ये माइक्रो न्यूक्लियस है इसका जो स्ट्रक्चर होगा ये काफी खींचा हुआ और लंबा दिखाई देगा। और उसी तरह से आप देखो मैक्रो न्यूक्लियस है उसमें भी इसी तरह का आपको खिंचाव दिखाई दे रहा है और बीच में काफी पतला हो गया है। तो इसी तरह से ये दोनों ही, चाहे वो माइक्रो न्यूक्लियस है या फिर मैक्रो न्यूक्लियस है, ये दोनों टीलोफेज की स्टेज में आधा आधा बटने को ये बिल्कुल तैयार रहते हैं खिंचाव की वजह से। और एट द सेम टाइम जब टीलोफेज की स्टेज अपने अंतिम चरण की ओर होती है तो आप देखो यहाँ पे इसमें बीच में एक ग्रूव बनना शुरू हो गया है, इसे हम कहेंगे साइटोकाइनेसिस की स्टेज। ठीक है, तो ये जो ग्रूव है ये धीरे धीरे और भी अंदर की ओर धंसता जाता है। इसकी वजह से जो साइटोप्लाज्म है वो दोनों ही, यानी कि एंटीरियर साइड और पोस्टीरियर साइड दोनों ही ओर आधा आधा बढ़ जाता है। और इसी के साथ ही जो जो ये पैरामीशिया है इसके जो डिफरेंट सेल ऑर्गेनेल्स हैं वो भी बनने शुरू हो जाते हैं। जैसे आपको इसमें कॉन्ट्रेक्टाइल वैक्यूल भी डिवाइड होकर दो में बनना आपको दिखाई दे रहा है, एक ऊपर पहुंच रहा है और एक नीचे है। इसी तरह से ओरल ग्रूव भी दोनों ही ओर बन जाते हैं। इसी तरह से इसके जो बाकी के जो सेल ऑर्गेनेल्स हैं वो भी डिवाइड होकर के दोनों ही ओर बराबर बन जाते हैं। तो इस तरह से ये दो फाइनली डॉटर पैरामीशिया में ये डिवाइड होके ये अलग हो जाते हैं। तो इसका जो जेनेटिक मैंने आपको सिग्निफिकेंस बताया था कि जो डॉटर पैरामीशिया है वो बिल्कुल अपने पेरेंट पैरामीशिया की तरह होगी, यानी कि जितने नंबर ऑफ क्रोमोसोम जो इसके पेरेंट पैरामीशिया है उसमें होंगे उतने ही number of chromosome daughter paramecium में होंगे। अब आप ये सोच रहे होंगे कि इसमें हम पेरेंट पैरामीशिया किसको कहें, तो ये दोनों ही एक तरह से एक दूसरे के पेरेंट पैरामीशिया हैं, या आप इनको डॉटर पैरामीशिया भी कह सकते हो। तो इस तरह से आप देखोगे कि इस तरह के डिवीजन में जिसमें कि Transverse Binary Fission हो रहा है उसमें किसी भी तरह का आपको जेनेटिक वेरिएशन देखने को नहीं मिल रहा है। ठीक है, तो जेनेटिक वेरिएशन कहाँ पे आएगा, जहाँ पे mixing of two different kind of chromosome होगा, यानी कि दो अलग-अलग तरह के जब क्रोमोसोम आपस में सफल होंगे, मिक्सअप होंगे, तो उस केस में जेनेटिक वेरिएशन होने के चांसेस होते हैं, है ना। पर यहाँ पे क्या हो रहा है कि जो डॉटर पैरामीशिया है वो एक डॉटर, एक पेरेंट पैरामीशिया वही डिवाइड होके दो में कन्वर्ट हो जा रहा है, यानी कि जो उसके क्रोमोसोम नंबर जितने हैं उतने ही डॉटर पैरामीशिया में भी बने हुए हैं, और जैसा वो दिखाई देता है वैसा ही जो उसका डॉटर पैरामीशिया है वो दिखाई देता है। तो इस तरह से इसमें Transverse Binary Fission होता है। सो स्टूडेंट हमेशा याद रखो कि जब, जब भी किसी भी तरह का इसमें Reproduction होगा, चाहे वो किसी भी वैरायटी का Reproduction है paramecium में, फाइनली जब भी ये डिवाइड होगा तो हमेशा Binary Fission के थ्रू ये थ्रू ये रिप्रोड्यूस करेगा या अपनी ही तरह के डॉटर पैरामीशिया को प्रोड्यूस करेगा। तो
सो स्टूडेंट, जो इसके एंटीरियर साइड का जो डॉटर पैरामीशिया होगा उसे हम कहेंगे प्रोटर, और जो पोस्टीरियर साइड यानी कि पीछे की ओर से जो पैरामीशिया बनेगा या डॉटर पैरामीशिया बनेगा उसे कहेंगे ऑपिस्थे। ठीक है, तो अब इसका जो जेनेटिक वेरिएशन है उसमें मैंने आपको बताया कि बिल्कुल सिमिलर नंबर ऑफ क्रोमोसोम उसमें रहेंगे जैसे उसके पेरेंट पैरामीशिया में है। ठीक है, अब ये दोनों ही एक दूसरे की पेरेंट पैरामीशिया आप कह सकते हो इसको, या डॉटर पैरामीशिया कह सकते हो। तो इनमें जो इसका जो जेनेटिक इसका सिग्निफिकेंस है वो ये है कि दोनों ही एक दूसरे की क्लोन कॉपी रहेंगे। ठीक है, तो जैसा एक है वैसा ही दूसरा जो डॉटर पैरामीशिया वो भी उसी तरह का दिखाई देगा और किसी भी तरह का इनमें जेनेटिक वेरिएशन नहीं होगा। तो ये Binary Fission की इंपॉर्टेंस है। सो स्टूडेंट हमेशा याद रखो, चाहे इसमें किसी भी तरह का इसमें डिवीजन होता है या Reproduction होता है, तो फाइनली जब भी पैरामीशिया डिवाइड होगा वो हमेशा Binary Fission के थ्रू डिवाइड होगा। ठीक है, और Binary Fission में भी या तो लॉन्गिट्यूडिनल Binary Fission से डिवाइड होगा या फिर जो इसका Transverse Binary Fission है उसके थ्रू डिवाइड होगा। और Transverse Binary Fission ही इसमें ज़्यादातर उसी के थ्रू ये डिवाइड होता है।
सो स्टूडेंट, तो ये था Transverse Binary Fission in Paramecium. I hope this lecture will help you in your studies. Thank you. Bye.